हरियाणा की रहने वाली थी Nikki. दिल्ली में रहकर पढ़ाई कर रही थी, पढ़ाई में अच्छी थी। दिल्ली में उसकी छोटी बहन भी रहती थी। हर रोज़ Nikki अपने घर में फ़ोन करके अपनी कुशल क्षेम अपने माता पिता को बताती थी। एक दिन उसने घर पे फ़ोन नहीं किया। उसके मम्मी पापा को लगा कि शायद बिज़ी होगी। अगले दिन उसका फ़ोन नहीं आया। उसके मम्मी पापा ने जब फ़ोन करके पता किया तो पता चला कि उसका फ़ोन स्विच ऑफ है। उसकी छोटी बहन से पूछा तो उसने कहा कि उसे कोई जानकारी नहीं है। उसके बाद उसकी छोटी बहन ने उसके और दोस्तों को फ़ोन करके पता करने की कोशिश की कि वो कहाँ हैं। पता चला कि वो अपने किसी फ्रेंड साहिल के साथ घूमने गई है। उसने अपने घर में ये जानकारी दी। उसके मम्मी पापा ने साहिल के नंबर का पता किया और साहिल से फ़ोन करके पूछा तो उसने कहा कि हाँ, हमारा घूमने का प्लान तो था, लेकिन मैं अपनी शादी के फंक्शन में बिज़ी हूँ, इसलिए घूमने का प्लान कैंसिल करना पड़ा। वो घूमना चाहती थी, प्लान कैंसिल नहीं करना चाहती थी, इसलिए इसलिए वो अकेले ही घूमने चली गई और उसका फ़ोन मेरे पास है। उसके पिता को ये कहानी बहुत ज़्यादा अटपटी लगी। एक तो उनकी बेटी बिना उन्हें कुछ बताए घूमने चाहती है और ऊपर से अपना फ़ोन भी किसी लड़के को देकर जाती है। उनकी बेटी पहले उनसे कभी कुछ नहीं छिपाते थे, ऐसा उनके माता पिता का विचार था। तो ये बात उन्हें बहुत ज़्यादा अटपटी लगी। ना ही उस लड़की का कोई फ़ोन आया, ना तो Nikki का कोई फ़ोन आया और ना ही उन्हें Nikki के बारे में कोई जानकारी मिल रही थी। इधर वो साहिल से लगातार फ़ोन पर बात भी कर रहे थे। वो उनसे यही कह रहा था कि मैं अपनी शादी के फंक्शन में बिज़ी हूँ, मुझे नहीं पता वो कहाँ है, वो आ जाएगी, घूमने गई है, दो दिन में आ जाएगी, तीन दिन में आ जाएगी, लेकिन वो वापस नहीं आई। फिर दिल्ली में ही उनका उनके पिता का उनके पिता का कोई जानकार था, उन्होंने उससे मदद मांगी। अब तहकीकात शुरू हो गई। मोबाइल की लोकेशन को ट्रेस किया गया। मोबाइल की लोकेशन को ट्रेस जब किया गया तो पता चला कि किसी ढाबे की लोकेशन बता रहा है उसका मोबाइल फ़ोन। फिर उस ढाबे में जाया गया तो ढाबा बंद पड़ा था। ढाबा तो बंद था, लेकिन वहाँ पर जो फ्रिज रखा था वो चल रहा था। फ्रिज चारों तरफ से रस्सी से बंधा हुआ था। जब इस फ्रिज को खोला गया तो उसमें से Nikki की डेड बॉडी मिली। Nikki की कहानी तो यहाँ ख़त्म हो गई, लेकिन इस बीच उसके साथ ऐसा क्या हुआ था कि कहाँ वो पढ़ने लिखने वाली लड़की, कहाँ दिल्ली में वो एक अपार्टमेंट में रहती थी, वहाँ से वो सीधा उस फ्रिज के अंदर पहुँच गई। क्या हुआ था ऐसा? वो ढाबा जो था उसका मालिक साहिल था। तो इस ज़रिए पुलिस उस साहिल के पास पहुँची और उससे सख्ती से पूछताछ की। तब उसके बाद उसने सब कुछ एक के बाद एक कबूलना शुरू कर दिया। उसने बताया पुलिस को कि ढाई साल पहले ढाई साल पहले एक अक्टूबर 2020 को Nikki और वो शादी कर चुके हैं आर्य समाज मंदिर में। उन्होंने गुपचुप तरीके से ये शादी की थी और इसके बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं है। और सच में अगर Nikki अभी ना मरती तो उसकी शादी वाली बात तब तक ना खुलती जब तक वो खुद ना बताती।
उसने बताया कि वो दोनों ही दिल्ली पढ़ने के लिए आए थे, वो कोचिंग इंस्टीट्यूट जाते थे और एक ही बस में वो लोग ट्रैवल करते थे। तो पहले उनकी मुलाकात हुई, धीरे धीरे दोस्ती बढ़ी, फिर कब प्यार और कब शादी तक की नौबत आ गई, उन्हें खुद कुछ नहीं पता चला। इधर साहिल के घर में उसके घर वाले उसकी शादी की बात करने लगे, उसकी शादी तय करने के बारे में सोचने लगे। इस पर उसने कहा कि वो Nikki से शादी कर चुका है। उसके घर वालों ने मना किया कि वो अदर कास्ट की है, तुम्हारी शादी वहाँ नहीं हो सकती। इस पर उसने कहा कि हिंदू मैरिज एक्ट के तहत जब तक पहली बीवी से तलाक नहीं होता दूसरी शादी हो नहीं सकती और तलाक वो देगी नहीं। इस पर उसके घर वालों ने उसे रास्ते से हटाने की सलाह दी। साहिल के घर वालों ने एक ऐसी लड़की को साहिल के लिए चुना जहाँ पे कोई लंबा चौड़ा खानदान ना हो, ताकि बाद में कोई झंझट ही ना हो पुलिस केस का, कानून का, क्योंकि हिंदू मैरिज एक्ट के तहत तो दूसरी शादी वो कर नहीं सकता था। उन्होंने एक ऐसी लड़की को चुना जिसके परिवार में सिर्फ उसकी माँ थी और एक बहन थी। इससे हुआ ये क्योंकि पिता नहीं था, भाई नहीं था, तो उन पर कोई केस क्या ही करेगा। ज़रूरी नहीं है कि पिता भाई हो तो वो कुछ मदद करें ही। सब लोग सपोर्ट करने वाले नहीं होते, बहुत से लोग बस शादी करा के पल्ला झाड़ने वाले होते हैं। हाँ, लेकिन उसने अपनी तरफ से एहतियात बरती, उसने ऐसी लड़की को चुना जिसके घर में कोई नहीं था, सिर्फ उसकी माँ थी, उसकी बहन थी और औरतें कर क्या लेंगी। तो इस तरह से उसकी सगाई भी हो गई, नौ फरवरी को उसकी सगाई होगी, पर उसने Nikki को इस बारे में कुछ नहीं बताया। इधर उस साहिल की कज़न ने व्हाट्सएप पे सगाई की फ़ोटो शेयर की। उस फोटो को साहिल की कज़न की दोस्त ने देख लिया। वो दोस्त Nikki की भी थी और Nikki तक खबर पहुंच गई जब फोटो फॉरवर्ड हुई तब। इधर Nikki साहिल को फ़ोन पे फ़ोन करने लगी। साहिल ने अपने घर वालों को बताया कि उसे पता चल चुका है इस शादी के बारे में कि जो वो शादी कर रहा है। इस पर Nikki को मारने के लिए साहिल ने अपने घर वालों के साथ प्लान बनाया। साहिल जहाँ पर वो दिल्ली के अपार्टमेंट में रह रही थी वहाँ उसे लेने के लिए पहुँचा, उसे समझाने के लिए पहुँचा। डेढ़ बजे से लेकर सुबह पाँच साढ़े पाँच बजे तक वो लोग साथ में ही थे और उसके बाद और उसके बाद उन लोगों ने वहाँ से भाग जाने का प्लान बनाया। ये आइडिया Nikki का ही था। उसने अपने दोनों बैग पैक किए और वो साहिल के साथ चल पड़ी। पहले उनका प्लान था कि वो लोग गोवा जाएंगे, फिर उसके बाद वो प्लान बदल गया। उन्होंने कहा कि नहीं, हम लोग हिमाचल जाएंगे। उसके बाद वो लोग पहले ट्रेन के ट्रेन पकड़ने के लिए वहाँ पहुँचे, लेकिन हुआ ये कि इसका साहिल का टिकट कंफर्म नहीं हो पा रहा था। हाँ, चाल होगी इसमें उसकी कोई, उसका टिकट नहीं कंफर्म हो पा रहा था। फिर उन्होंने सोचा कि वो बस से जाएंगे। अब इसके बाद वो बस स्टैंड गए, लेकिन वहाँ पर वहाँ पर भी वो जा नहीं पाए क्योंकि उस टाइम कोई बस निकलने वाली नहीं थी। इस तरह वो तीन तीन बस अड्डे चले गए, लेकिन जाने का कुछ तुक बना नहीं। इधर साहिल के घर से फ़ोन पर फ़ोन आ रहे थे, बार बार फ़ोन आ रहे थे। साहिल ने कहा कि वो पैनिक हो गया बहुत ज़्यादा, उसे बहुत ज़्यादा परेशान हो गया, उसे समझ नहीं आ रहा था वो क्या करें।
उसने कहा Nikki से कि मैं नहीं भागना चाहता तुम्हारे साथ, मैं जहाँ शादी मेरी हो रही है वहीं करना चाहता हूँ। Nikki गुस्से में आग बबूला हो गई। उसने कहा कि वो मैरिज सर्टिफिकेट सबको दिखा देगी, शादी में आके हंगामा करेगी, वो उसकी शादी की फ़ोटोज़ वायरल कर देगी। इस पर साहिल ने क्या किया, साहिल ने अपनी कार को निगम बोध एक शमशान घाट था उस तरफ मोड़ लिया और वहाँ पे जहाँ शमशान घाट की पार्किंग होती है वहाँ पर रुक के इन दोनों में बहस होने लगी। बहस देर तक चली। उसके बाद साहिल ने मोबाइल वहीं कार में एक चार्जर फ़ोन का मौजूद था तो उसने उसी का डेटा केबल निकाला और Nikki का गला दबा दिया। Nikki मर चुकी थी, दिन दहाड़े सब कुछ हो रहा था, लेकिन किसी को कुछ पता नहीं चला क्योंकि उसकी जो कार का शीशा था वो टिंटेड था। दिल्ली में हालांकि मना है इस तरह की कारों को चलाना, लेकिन उस टाइम पे कार वहीं थी। उसके बाद वो क्या करता है, वो अपने घर में फ़ोन करके बता देता है कि उससे ये सब हो गया है। उसके बाद उसके दो कज़न, उसके बाद उसके दो कज़न और उसके दो दोस्त और आते हैं। वो कार को लेके अपने बंद पड़े ढाबे में जाता है उसी के पिता की सलाह पर, और वहाँ पर जब उसके साथी संगाती वहाँ पे पहुँचते हैं तो वो उसकी लाश को उसकी लाश को वो डिक्की से निकालते हैं और फ्रिज में डाल के फ्रिज को चारों तरफ से रस्से से बांध देते हैं। प्लान तो ये था कि जब वो अपनी शादी के बाद इत्मीनान से हनीमून के लिए जाएगा तो वो बैग में उसकी लाश भर के जाएगा और किसी हिल स्टेशन में पहाड़ी के नीचे गिरा देगा। लेकिन उसी की फ़ोन की लोकेशन से, उस लड़की की Nikki की फ़ोन की लोकेशन से पुलिस पहले ही लाश तक पहुंच गई। इधर एक चीज़ और हुई थी, वो चीज़ ये हुई थी कि जब Nikki मिल नहीं रही थी तो Nikki के पिता बार बार साहिल को, उसके पिता को फ़ोन कर रहे थे। तो फ्रस्ट्रेशन में आके साहिल के पिता ने ये कह दिया कि ये मानकर चलिए कि मेरे लड़के ने आपकी लड़की को मार दिया है, बस बात ख़त्म। तो इस वजह से शक और पुख्ता हो गया और उसके पिता तभी जान चुके थे कि अब उनकी बेटी इस दुनिया में नहीं है। फ्रेंड्स, एक पढ़ी लिखी समझदार सुंदर लड़की इतनी बड़ी बेवकूफ़ी बार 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 करती है। एक तो गुपचुप तरीके से शादी को करना, हमारे देश में शादी को सोशल कुछ सोच समझ कर ही रखा गया है, लेकिन सब लोग इस बात को समझते कहाँ हैं। क्या उसका माथा तब क्लिक नहीं होना चाहिए था जब उसे ये पता चला कि अगर उसे कहीं और से ना पता चलता कि वो सगाई कर चुका है तो क्या वो उसे बताता? और फिर वो क्या ही आके ठीक करेगा, बातचीत से क्या ही मसला निकालेगा। अगर वो वफादार होता तो पहले उसके साथ चल लेता। ऐसे तो कोई मजबूरी नहीं थी ना Nikki की कि क्यों क्यों वो उसकी बात पर विश्वास कर लेती, ऐसे तो कोई मजबूरी नहीं थी उसकी। दूसरी बात, जब वो शमशान घाट की तरफ गाड़ी को मोड़ता है तो क्यों नहीं Nikki ये बात ऑब्जेक्ट कर पाए कि शमशान घाट की तरफ गाड़ी क्यों लेकर जा रहा है? क्या वहीं एक जगह बची है इस बात को, इस झगड़े को सुलझाने की? क्यों नहीं उसका दिमाग तब क्लिक हुआ? अगर Nikki को फ़ोटो वायरल करनी थी, शादी में हंगामा करना था, उसे जो कुछ भी करना था, उस बात की धमकी देने की क्या ज़रूरत थी? जो वैसे नहीं मान रहा वो क्या धमकी सुनकर मानता? बहरहाल जो कुछ भी हुआ, जो होना था हो गया, लेकिन उसके बाद उसके बाद साहिल भी नहीं बचा। कहाँ उसने शादी की थी, तीन दिन बाद वो जेल चला गया। चौदह फरवरी को पुलिस उसे पकड़ कर ले गई। खुद की तो उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो ही गई। उसके अलावा Nikki अब इस दुनिया में नहीं है और उसकी नई वाली पत्नी, उसने तो कभी सोचा ही नहीं था कि इस तरह से भयानक सच उसके सामने आएगा। ज़िंदगी तो उसकी भी ख़राब हो गई। समाज में हर तरह के लोग रहते हैं। आज़ादी सबको प्रिय है, लेकिन इस आज़ादी की ज़िम्मेदारी कौन लेता है? क्या सोच के घर वालों ने भेजा था और क्या से क्या हो गया? तो बहुत चीज़ें हैं सोचने के लिए, बहुत चीज़ें हैं समझने के लिए। तो जो भी करें।